दोस्तों, एसिडिटी का होना एक आम समस्या है। हम सभी को कभी ना कभी एसिडिटी की शिकायत हो जाया करती है। ज़रा सा कुछ गलत खान पान करने से एसिडिटी हो जाया करती है, जिससे हमारे पेट, छाती में जलन होने लगती है। इस समस्या को देखते हुए आज हम जिस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानेंगे वो one of the best homeopathic medicine में से एक है। इस मेडिसिन का नाम है रोबिनिया। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर विकास स्वागत करता हूं आपके अपने channel homeopathy the nature's gift पर। आप वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट कर लें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो का शुभारंभ करते हैं। रोबिनिया का पूरा नाम Robinia Pseudoacacia है। ये प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसको येलो लोकस्ट भी कहा जाता है। पहले जानते हैं कि रोबिनिया हमारे शरीर में कहाँ-कहाँ कार्य करती है, यानी action of Robinia pseudoacacia. Robinia मुख्यतः हमारी पाकस्थली यानी स्टमक पर कार्य करती है। अब जानते हैं रोबिनिया किन-किन रोगों के होने पर उपयोग में लाई जाने वाली मेडिसिन है। रोबिनिया मुख्य रूप से एसिडिटी और उससे संबंधित लक्षणों के होने पर उपयोग में लाई जाती है। रोबिनिया के रोगी की पाचन क्रिया धीमी रहती है, खाना आसानी से पचता नहीं है। रोगी को हर वक्त पाकस्थली यानी स्टमक में भारीपन महसूस होता रहता है। रोगी को एसिडिटी गैस होने पर पेट छाती में जलन पड़ने लगती है, दर्द होती है, मुंह में खट्टा पानी भर आता है, मितली आती है और ज़्यादा मात्रा में उल्टी हो जाती है। उल्टी का रंग हरा रहता है जिसमें पित्त मिली रहती है। रोगी को खट्टी डकारें आती हैं, मुंह में पानी भर आता है जिससे दांत खट्टे हो जाते हैं। रोगी के शरीर और पसीने से खट्टी गंध आती है। इन लक्षणों के साथ रोगी को सिर दर्द होने लगती है। सिर के अगले भाग यानी फ्रंटल एरिया में दर्द होने लगती है, जो हिलने डुलने और पढ़ाई करने से बढ़ जाती है। इन सब लक्षणों के मिलने पर रोबिनिया का उपयोग करना चाहिए, जो कि बहुत ही बढ़िया परिणाम देती है। बच्चों को एसिडिटी की समस्या होने पर रोबिनिया को उपयोग में लाया जा सकता है। भोजन करने के बाद रोगी को पेट में हमेशा ही एक तरह की ऐंठन दर्द होती है। इसी वजह से रोगी दिन में एक बार से ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहता है। अब आखिर में जानते हैं कि रोबिनिया को किस तरह से उपयोग में लाना चाहिए। बताए हुए लक्षणों के मिलने पर आप रोबिनिया को 30 पोटेंसी में उपयोग में लाएं। Robinia 30 की 2 से 3 बूंदों को आप सीधे जीभ पर डाल लें या फिर एक चम्मच पानी में डालकर पी लें या फिर 30 से 40 साइज़ की ग्लोब्यूल्स में Robinia 30 को डालकर 3 से 4 ग्लोब्यूल्स को मुंह में रख के चूस लें।
ऐसा आपको दिन में तीन से चार बार दोहराना है। आप Robinia 30 की जगह Robinia 3 या रोबिनिया 6 को भी उपयोग में ला सकते हैं। रोबिनिया को आप लंबे समय तक उपयोग कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video and wait for the next one. Till then, healthy India, happy India.